वाइरस का कहर पूरी दुनिया में देहशत बन चुका है बता देंगी 21 दिनों के लॉकडाउन के बीच प्रिधान मंतरी नरेंदर मोधी ने 5 एपरिल को घरों की लाइट बंद करके दिया मुंबती जुलाने की अपील की है प्रधान मंतरी नरेंद्र मोधी ने वाइरस के किलाव जंग में महमारी का अंधिकार मिटाने के लिए देशवाजियों से 5 एपरिल की रात 9 बजे 9 मिनट तक घर की लाइट बंद करने को कहा है और कहा है इसके साथ या आप दर्वादे या बालकनी में खड़ी होकर दिया मोंबती फ्लाश लाइट या टॉर्च लाइट चला सकते हैं हालांकि उन्होंने इस दोरान शोशल डिस्टेंसिंग मेंटेन करने का नर्देश दिया है अगर आप भी साफ सफाई के साथ सैनिटाइजर का इस्तमाल करते हुए मोंबती या दिया चलाने का प्लान बना रहे हैं तो थोड़ा ठहर जाएं दरसल सैनिटाइजर का इस्तमाल करने से पहले सतर्क रहें लास्टिंग एवं कॉस्टमेटिक सर्जरी विवा के अगधिक्ष का कहना है कि हैंड सैनिटाइजर काफी जरूरी होता है लेकिन इसके उत्पाद में अलकोहॉल की काफी अधिक मात्रा होती है और कुछ मामलों में ये 62 परसंट तक होता है इससे सैनिटाइजर अधिय अधिक जुवलन शील बन जाता है और इससे किसी के भी जुलसने का खत्रा हो सकता है आपको बता दें कि भारतिय सेना ने भी एक एडवाईजरी को जारी किया है दरसल अपने आधिकारिक ट्विटर हैंडल से इंडियन आर्मी ने कहा कि 5 अप्रिल को रात 9 बजे जब वाईरस के खिलाव जंग में एक जुटता दिखाने के लिए दिया या मुंबती जलाएं तो हमें इसमें थोड़ी सावधानी बरित्मी होगी भारतिय सेना ने कहा कि रविवार को बालकनी या दर्वाजे पर दीप या मुंबती जवलाने से पहले अपने हाथों को धोने के लिए साबुन का यूज़ करें दीप या मुंबती जवलाने से पहले सैनिटाइजर का इस्तमाल ना करें क्योंकि इसमें एलकोहॉल होता है इस वीडियो में फिलाल इतना ही ऐसी ही तमाम जानकारियों के लिए बोल्ड स्काई को सब्सक्राइब करना ना भूलें